हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं चोटा भाई शंबुलाल रेबारी जो की वर्तमान में 66 वर्ष का ब्रद्ध हो चुका है आज से 40 वर्ष पूर्व शंबुलाल ने जालो की मदार निवासी भेरुलाल जेन पुत्रकालुलाल ने घर पर काम करने के लिए रखा था वहाँ पर शंबुलाल से खेती बारी घर का क लाम भेस चराई घास कटाई और भेरुलाल के भाई हुडलाल जो की मानसिक रूप से विकृत था वो उसकी वो सेवा करता था इस पर शंबुलाल के परिजनों ने मासिक वेतन की बात कही तो उन्होंने प्रती मास सो रुपे देना तेय किया था उसके पश्चात 15 वर्ष प परिजनों को विश्वास में लेकर ना तो शंबुलाल का पॉस्ट आफिस में अकाउंट खुलवाया और ना ही उसको पैसे दिये साथ ही शंबुलाल के भोलेपन का फाइदा उठा कर बेरुलाल की पतनी कमला भाई आए दिन उससे मार पीट करती थी और शंबुलाल को खान जारिलाल को पीट दिया बेरुलाल के सभी परिवार के लोगों ने शंबुलाल को दो दिनों तक घर में बंदक बना कर रखा और परिवार वाले जाते तो उसे मिलने नहीं देते दो दिन तक खाना नहीं देने से शंबुलाल की तब्यत काफी खराब हो गई इसके बाद बे 2020 को घड़ से भगा दिया खमनोर थाने में मामला दर्स कराया अभियुक्तों के खिलाब मामला दर्स करवाया शम्बुलाल के भाई हजारी लाल ने S.P. सुधिर चौधरी को ग्यापन सौप कर न्याए की गुहार लगाई जागरुक टीवी के लिए रास समन से नरेंद्र सिंग खंगारोत की रिपोर्ट